हेलो दोस्तों कैसे आप सभी यह देखिए हम कुछी इस तरह का इस प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं इसमें आपको स्रिफ टोच करना है इस माचीस के तिली को यहाँ पर और आपका माचीस के तिली जोलने लगेगा माचीस का बोक्स में वो था जो कि उसमें कभी बढ़ता था कभी नहीं बढ़ता था इसमें स्रिफ टोच करना है और बढ़ना इस्टार्ट हो जाएगा अगर आप हमाय चैनल पढ़ना आए हुए तो हमाय चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि हम जब भी को वीडियो डाले तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पदे पहुंचे चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उसके लिए हमें यह देखिए एक सब चोटा सा बोक्स यह डावल बैटरी और एक मोटर और यह एक इसमें लगाने वाला काईपीस का है यह स्वीच और यह माचीस यह आपको मार्केट में 8 पर मिलेगा यह 10 रुपए यह 20 रुपए यह 3 रुपए और 3 रुपए यह 1 रुपए और यह वायर है जो मैंने सब यह आइटम का प्राइज बता दिया है चलिए हम इस सब को साइड में रखते हैं जो हमें काम है अब उसका यूज करेंग हम चलिए सबसे पहले हम इस काइब को इसमें लगाते हैं कि हमने काइब को लगा दिया है चलिए इस बैटरी को हम इस बॉक्स में डाल देते हैं जो कि यह दखिए स्वीच रहा हम यहाँ पर इसको आइड कर रहे हैं सोल्डिंग आइरन से यहाँ पर थोड़ा सा होल करना पड़ेगा चलिए हम इसमें होल कर देते हैं दोनों साइड में यह देखिए हमारा दो ठोल हो गया और यहाँ पर ऐसे हम इसको चिपका देंगे आप फेवी क्विक से या फिर गुलू गंस की साहता से आप यहाँ पर चिपका देंगे हमें स्वीच के दोनों छोर पर वायर को आड कर लेते हैं आप चाहें तो सोल्डिम ही कर सकते हैं हम ऐसे ही इसको एसमें लगा देते हैं यह देखिए हो गया इस तरस इसमें वायर को लगा कर चलिए हम गुलू गंस से इस स्वीच को चिपका देते हैं आपको अब फिर दिखाते हैं यह देखिए हमने स्वीच को चिपका दिया है और देखिए एक छोर को बैटरी वाले को इसमें अटाइच कर देते हैं जोड़ देते हैं और है और यहाँ पर सेलो टेप मार देंगे ताकि सौट न लड़े यह देखिए हमने यहाँ पर टेप भी मार दिया है चलिए और यहां जो कथो रहा है यहां से निकालेंगे इस वयर को अंदर दाल कर इस बॉक्स को बंद कर देंगे यह देखे बंद हो गया ये देखिए रहा मोटर जो कि हमको यहाँ पर ऐसे चिपकाना है चलिए सबसे पहले हम प्लस वाले वायर को प्लस में माइनस वाले वायर को माइनस में जोड़ देते हैं ये देखिए यह प्लस है यहाँ पर यह देखिए प्लस है यह माइनस है चलिए हम आप इस wire को add करके दिखाते हैं आपको ये देखिए हमने wire को add कर दिया है और यहां परेसे चिपका देते हैं इसको चलिए हम सायता से इसको चिपका देते हैं ये देखिए हमने इसको अच्छी तरह से चिपका दिया है ये देखिए हम चलू करके आपको दिखाते हैं आवाज कर रहा है ये देखिए अप अन और इस माचिस को हमको ऐसे निकालना है और यहाँ से इसको कटिंग करना है आप देखिए देखिए कुछ इस तरह से साइड को काट लिया है और ये देखिए एस वराइड का टैप है ये जो और इसको यहाँ पर ऐसे चिपकाना है हमें कुछ इस तरह से ये देखिए हमने कुछ इस तरह से इसको चिपका दिया है और यहाँ पर एक होल कर दिया है आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से और इस स्काइब को यहाँ पर ऐसे लगाते हैं यह देखिये लग गया आपको दिखरा होगा और यहाँ पर इसको ऐसे चिपका देते हैं ताकि कभी हीले नहीं यह देखिये हमने इसको चिपका दिया है आप देख सकते हैं चलिए हम आपको स्टार्ट करके भी दिखा देते हैं यह देखिये यह देखिए बहुत यह स्पीड में भूम भी रहा है चलिए हम इसका चलिए हम इसका अब यूज़ करते हैं यह देखिए बस हमको लेना है और इसका हाँ पर ठेकाना है कुछी इस तरह से और यह देखिए जल्गने लगा आप ऐसे ही बना सकते हैं हम नेक्ष्ट आपको भी दिखा देखिए कैसे करना है यह देखिए ऐसे कुछ हमें बारना नहीं है सलाई को बस इसको लेना है और यहाँ पर एसका ठेकाना है यह देखिए कुछ हमारा है जलने लगा यह इस तरह से चलिए हम आपको नेक्स्ट फिर इसको दिखा देते हैं आप ऐसे ही इसका यूज़ कर सकते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इस बैटरी से बना कर आपको दिखाएंगे जो कि बहुत ये स्पीड में रॉनिंग करेगा जो कि ये दोनों बैटरी चार्ज यूबूल है चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में